Hello student, welcome to Pinteser Edgends classes. I am Sandeep Singh, your biology coach. Student, आज हम फिर से देख रहे हैं, did you know it? Next fact, जो हमारे सामने काफी special effect है, वो कहा है? What was blood rain in Kerala? Kerala के अंदर जो blood rain है, किस तरह से उसको पताया हुआ है? या उसका basic main reason कहा है? क्योंकि उस टाइम पे लोग बहुत ज़्यादा डर गए थे इस बात को देखके, कि blood rain का मतलब क्या है? या उसके क्यों कहा है? Because उसका main, जो point हमारे सामने है वो, क्या है? Red color of rainwater, rainwater का color red था, जो कि बहुत ज़्यादा डरावना था उस टाइम पे, लेकिन scientifically जब इस सूइट को देखा तो इसका region कुछ और ही हमारे सामने आया था, वो region क्या है कि कब से ये rain और कब तक हुआ था, तो इसमें जो हमारे सामने आया है point, वो है from July 25 तो 23rd September in 2001, तो ठाओ या, बन के अंदर 25 जोलाई से लेकर 23rd September तक ये rain हमें देखने के लिए मिला था, अब यहाँ पर जो main cause है, वो क्या होता है, तो देखिए, scientifically, जो main cause of blood rain was red algae, red algae, जो हम कहां पढ़ते हैं, जो basically red algae है, वो mainly ocean में मिलता है, और ocean में मिलने के साथ-साथ हम बालो जी में कहां पढ़ रहे हैं, तो यहाँ पर kingdom planting, division thalophyta, class होती है, और जो responsible pigment है, वो responsible pigment होता है, यह main responsible होता है for red color of red algae के लिए, तो blood rain किसकी वज़े से था, red algae की वज़े से था.